किसान, मद्दिमवर, सभी के सपनों को पूरा करें नए प्राइमरी कोपरेटिव बनाने के लिए एक महत्वकांची योजना का भी एलान हुआ है अब हमें डिजिटल पेमेंट्स की सबलता को एग्रिकल्चर सेक्टर में दोहरा ना है अब इस सुपरफूर को स्री अन की नई पहचान दी गई इंफ्रास्टर्टर पर दस लाग करोड रुप्य का अबुत्परव इन्वेस्टमेंट भारत के विकास को नई उर्जा और तेज गती देगा अम्रित काल का ये पहला बजेट विक्सीट भारत के विराट संकल को पूरा करने के लिए एक मजबूत नीव का निर्मान करेगा ये बजेट वन्चीतों को वरियता देता है ये बजेट आज की एस्पिरेशनल सुसाइटी गाओं गरीब किसां मद्द्वर सभी के सपनों को पूरा करेगा मैं वित्नमंत्री निर्मला जी और उनकी टीम को इस अईतियासिक बजेट के लिए बधाई देता है साथियों परंपरागत रूप से अपने हाथ से और जारों और टूल्स से कड़ी महनत कर कुछ न कुछ स्रुजन करने वाले करोड़ों विश्वकर्मा इस देश के निर्माता है लोहार, सुनार, कुमार, सुथार, मुर्तिकार, कारिगार, मिस्ति अंगिनित लोगों की बहुत बड़ी लंबी लिष्ट है इन सभी विश्वकर्माओं की महनत और सुजन को देश इस बजेट में पहली बाद अनेक पोथसाहन योजना लेकर के आया है ऐसे लोगों के लिए ट्रेनिंग, टेक्नलोजी, क्रेडिट और मार्केट सपोर्ट की व्यवस्ता की गई है पी-एम विश्वकर्मा काउशल सम्मान यानि पी-एम विकास करोडों विश्वकर्माओं के जीवन में बहुत बड़ा बड़लाव लाएगा साथियों शहरी महलाओं से लेकर गाउं में रहने वाईली महलाएं हो कारोवार रोजगार में व्यवस्त महलाएं हो या गरकाम में व्यवस्त महलाएं हो उनके जीवन को आसान बनाने लिए बीते वर्षों में सरकार ने अनेक वीद कदम उठाए हैं जल जीवन मिशन हो जुला योजना हो पियमावाद योजना हो ऐसे अनेक कदम इन सब को बहुत बड़ी ताकत के साथ आगे बढ़ाया जाएगा उसके साथ साथ महिलात सेल्फ हेल्फ गुरूप एक बहुत बड़ा सामर्तवान छेत्र आज भारत में बहुत बड़ी जगा अपने हाफ एकवायर कर चुका है उनको अगर थोड़ा सा बल मिल जाए तो मिरेकल कर सकते हैं और इसलिए विमेन सेल्फ हेल्फ गुरूप उनके सर्वांगिन की विकास के लिए नई पहल इस बजेट में एक नया आयाम जोड़ेगी महिलाओं के लिए एक विशेस बचत योजना भी शुरू की जा रही है और जन्दन एकाउन के बाद ये विशेस बचत योजना सामान ने परिवार की गुरूइने मापाव बहनों को बहुत बड़ी ताकत देने वाली है ये बजेट सहकारिता को ग्रामिन अर्थिववस्ता के विकास की दूरी बनाएगा सरकार ने कोपरेटिव सेक्टर में दुनिया की सबसे बड़ी अन्न भंडारन योजना बनाई है स्टोरेज कैपेसिटी बजेट में नए प्राइमरी कोपरेटिव बनाने के लिए एक महत्वकांची योजना का भी एलाम हुआ है इससे खेती के साथ साथ दूद और मचली उत्पादन के खेतर का विस्तार होगा किसानों पशुपालकों और मचारों को अपने उत्पाद की बहतर कीमत में लेगी साथ यो अब हमें डिजिटल पेमेंट्स की सबलता को एगरिकल्चर सेक्टर में दोहराना है इसलिए इस बजेट में हम डिजिटल अगरिकल्चर इंट्रा सेक्टर के एक बहुत बड़ी योजना लेकर आए है आज दुनिया इंट्रनेशनल मिलेट येर मना रही है भारप में मिलेट्स के अनेक प्रकार है अनेक नाम है आज जब मिलेट्स गर-गर में पहुंच रहा है पुरी दुनिया में पप्लर हो रहा है तो उसका सरवादिक लाव भारत के छोटे किसानों के नसीग में है और इसलिए आवशक है नए तरीके उसको आगे ले जाए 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 इसकी एक नई पहचान विशेश पहचान आवशक है इसलिए अब इस सुपर फूर को स्री अन्न की नई पहचान दी गई है उसके प्रोच्सान के लिए भी अनेक भी द्योजनाएं बनाए गई है स्री अन्न को दी गई प्राफ्रिक्ता से देश के छोटे किसानों हमारे आदिवाजी भाईवें जो किसानी करते हैं उनको आर्थिक संबल मिलेगा और देश वाचियों को एक स्वस्त जीवन मिलेगा साथियों ये बजेट सस्टेनेबल फूचर के लिए ग्रीन ग्रोथ, ग्रीन एकोनोमी, ग्रीन एनर्जी, ग्रीन इंफ्रासेक्टर और ग्रीन जॉब्स को एक अभूत पूर्व विस्तार देगा बजेट में हमने टेक्नोलोजी और न्यू इकोनोमी पर बहाद अधिक बल दिया है एस्पिरेशनल भारत, आज, रोड, रेल, मेट्रो, पॉर्ट, वोटर्वेज, हर खेत्र में आधूनिक इंफ्रासेक्टर चाहता है नेक्स जनरेशन इंफ्रासेक्टर चाहिए 2014 की तुलना में इंफ्रासेक्टर में निवेश पर 400 परसंट से जादा के वृद्धी के गई है इस बार इंफ्रासेक्टर पर 10 लाग करोड रुप्ये का अबुत्परव इन्वेस्टमेंट भारत के विकास को नई उर्जा और तेज गति देगा ये निवेश युवाओं के लिए रोजगार के नए आउसर परदा करेगा एक बहुत बड़ी आबादी को आएके नए आउसर अप्लब्द कराएगा इस बजेट में एज अब बिजनेस के साथ साथ हमारे उद्योगों के लिए क्रेडिट सपोर्ट और रिफॉर्म्स के अभियान को आगे बढ़ाया गया है मसमीच के लिए दो लाग करोड रुप्ये के अतिरित रुण की गारंटी की व्यवस्था की गई है अब प्रिजम्टिव टेस्क की लीमिट बढ़ने से मसमीच को ग्रोग करने में मदद मिलेगी बड़ी कंपनिया द्वारा मसमीच को समय पर पेमेंट मिले इसके लिए नई व्यवस्था बनाई गया है साथियों बहुत तेजी से बदलते भारत में मद्यमवर्ग विकास हो या व्यवस्था हो साहस हो या संकल्प लेने का सामर्थ हो जीवन के हर शेत्र में आज भारत का मद्यमवर्ग एक प्रभुगधारा बना हुआ है संब्रूत और विक्सित भारत के सपनों को पूरा करने के लिए मद्यमवर्ग एक बहुत बड़ी ताकत है जैसे भारत की युवा शक्ति ये भारत का विशे सामर्थ है वैसे ही बढ़ता हुआ भारत का मद्यमवर्ग भी एक बहुत बड़ी शक्ति है मद्यमबर को ससकता बनाने के लिए हमारी सरकार ने बीते वर्षों में अनेकों निर्णे लिए और Ease of Living को सुनिश्चित किया है हमने Tax Rate को कम किया है साथ ही Process को Simplified, Transparent और Fast किया है हमेशा मद्यमबर के साथ खड़ी रहने वाली हमारी सरकार ने मद्यमबर कोट टैक्स में बड़ी राहत दी है इस सर्वस परची और विक्षित भार्ट के निर्मार को गती देने वाले बजेट के लिए मैं फिर एक बाद निर्मला जी और उनकी पुरी टीम को बहुत-बहुत बधाई देता हूँ और देश वाजियों को भी बहुत बधाई के साथ साथ मैं आवान करता हूँ आईए अब नया बजेट आपके सामने है नए संकल को लेकर के चल पड़े 2040 सेवर में समुरुद्ध भारत समर्थ भारत हर प्रकार से संपन्न भारत हम बना के रहेंगे आईए इस यात्रा को हम आगे बढ़ाएं बहुत-बहुत दन्यवाद आईए